देश में मानसून अपनी दस्तक दे चुका है, लेकिन जिसके बाद भी मध्य भारत और पूर्वी भारत के कुछ शहरों में लू का कहर जारी है। इसी बीच मौसम विभाग ने मानसून को लेकर नया अपडेट जारी कर दिया है। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक मानसून को फिर से सामान्य होने में कुछ दिन और लगेंगे। इससे दक्षिण महाराष्ट्र और बाद में उत्तर पश्चिम भारत में भी मानसून के प्रवेश में देरी हो सकती है। आइए आपको बताते हैं एमपी में कब प्रवेश करेगा मानसून और कहां किस जिले में होगी बारिश। मध्य प्रदेश में 15 जून के बाद मानसून की एंट्री हो जाती है। पिछले साल 24 जून को प्रदेश में मानसून का प्रवेश हुआ था। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार इस वर्ष 15 से 20 जून के बीच मध्य प्रदेश में मानसून की एंट्री हो जाएगी। मौसम वैज्ञानिक प्रमेंद्र कुमार ने बताया, मानसून को लेकर रिपोर्ट जारी की गई है, जिसके अनुसार मध्य प्रदेश में इस बार अच्छी बारिश होने का अनुमान है। मौसम वैज्ञानिक डॉ वेद प्रकाश सिंह ने बताया कि एमपी में इस वर्ष पिछले साल से ज्यादा बारिश होगी। मौसम विभाग की रिपोर्ट के अनुसार पूर्वी मध्य प्रदेश के चार संभाग सागर, रीवा, जबलपुर और शहडोल, इनमें जबलपुर, डिंडोरी, कटनी, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा, सिवनी, मंडला, बालाघाट, पांढुर्णा, पन्ना, दमोह, सागर, छतरपुर, टीकमगढ़, निवाड़ी, अनूपपुर, शहडोल, उमरिया, सिंगरौली, सीधी, मऊगंज, रीवा और सतना आदि जिलों में अट्ठानवे से निन्यानवे परसेंट बारिश होने की संभावना है। दरअसल इस बार मौसम विभाग के मुताबिक इस बार मानसून को लेकर मौजूदा परिस्थितियां काफी बेहतर है। Bureau report, Market Times TV.